Hi welcome to this video. इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे पैरेललोग्राम्स के ऊपर। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो पहला क्वेश्चन है कि show that the diagonals of a rhombus are perpendicular to each other. तो हमें शो करना है कि जो रोम्बस होता है उसके डायगोनल्स जो होते हैं वो परपेंडिकुलर होते हैं एक दूसरे के ऊपर, मतलब 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। तो लेट्स से हमारा ए बी सी डी एक रोम्बस है, ठीक है, उसके डायगोनल्स ड्रॉ कर लेते हैं हम। ये एक डायगोनल हो गया, ये दूसरा डायगोनल हो गया, ठीक है। Now we have to show that that these are perpendicular to each other. हमें शो करना है कि ये जो एंगल है हमारा ये 90 डिग्री है, ठीक है। सो, हमें गिवन क्या है कि एक रोम्बस है ए बी सी डी, राइट। तो ए बी सी डी रोम्बस होने का क्या मतलब होता है, A B is parallel to C D and A D is parallel to B C and A B is equal to B C is equal to C D equal to A D. चारों साइड्स इक्वल होती हैं। And we have to prove that angle, let's call this O, A O B is equals to 90 degree. तो अब कैसे प्रूव करें इसे हम, सोचो। नाउ इसको 90 प्रूव करने के लिए अब हमें कॉन्ग्रुएंस के थ्रू ही, नाउ हम कॉन्ग्रुएंस के थ्रू ही मोस्टली चीज़ें करते हैं, राइट। तो नाउ हम ए ओ बी और डी ओ सी को कॉन्ग्रुएंस अगर प्रूव करें तो ये 90 डिग्री निकल आएगा। नॉट रियली, प्रॉब्ली इक्वल आ जाएंगे एंगल्स, बट 90 डिग्री कैसे निकलेगा? अगर इसका अगर कोई मैं सप्लीमेंट्री एंगल लूँ और उसके इक्वल प्रूव कर दूँ इसे मैं, सप्लीमेंट्री मतलब ये और किसी कोई और एंगल मिलके 180 बना रहा हूँ, तो अगर मैं इस एंगल को इस एंगल के इक्वल प्रूव कर दूँ, दिस एंगल के ए ओ डी के, तो मुझे पता है ए ओ डी और ए ओ बी मिला के 180 बन रहे हैं। अगर ये इक्वल भी हैं तो दोनों 90 90 हो गए, तो मेरा काम हो जाएगा, राइट। तो let me try to see कि अगर मैं ट्रायंगल ए ओ डी और ट्रायंगल ए ओ बी को आपस में कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर सकता हूँ तो ठीक है। तो let's look at triangle A O D और ट्रायंगल ए ओ बी। तो नाउ हमें पता है कि ये साइड जो है वो इस साइड, इस साइड के इक्वल है। क्यों इक्वल है? क्योंकि रोम्बस है, राइट, हमें पता है गिवन है। ये साइड जो है ये क्या है, कॉमन ही है ए ओ साइड दोनों ट्रायंगल्स में, ठीक है। नाउ व्हाट एल्स, नाउ अगर मैं इस ट्रायंगल को देखूं ए डी बी को, इसमें ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। ए डी बी में ADB में ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, होगा, राइट? क्यों? क्योंकि ये triangles are opposite to equal sides, AD equal to AB है, right? So we have three things now. हमें पता है कि AD is equals to AB है क्योंकि rhombus है, ABCD is a rhombus, you can write complete thing. दूसरा क्या है, AO equals to AO है, ये तो गिवन ही है, और angle ADO is equals to angle ABO. Angles opposite to equal sides in a triangle are equal, right? और इसमें हम ट्रायंगल कौन सी बात कर रहे हैं, ADB की। तो now with these three things हम कुछ कह सकते हैं। ये हो गया हमारा S, ये हो गया S, but जो हमारा A है वो इनसे सेपरेट है, राइट? तो S से S नहीं लगा सकते, और हमें पता है S S A तो कुछ होता नहीं है, चलता नहीं है कॉन्ग्रुएंस, तो हम ये अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। Let's see something else then. Okay, तो एक चीज़ याद आई, हमने एक थ्योरम पढ़ी थी कि डायगोनल्स ऑफ ए Parallelogram वो बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, राइट? तो मतलब क्या हुआ, जो OD है वो OB के इक्वल होगा, राइट? क्यों होगा? क्योंकि diagonals of a parallelogram bisect each other, तो you can write that theorem, ठीक है। तो अगर OD OB के इक्वल है और ये दोनों में पता ही है AO common है और AD is equals to AB है, so by these three things, by SSS congruence theorem, तो ये हमारा इरेलीवेंट हो जाएगा सॉर्ट ऑफ। अब हम क्या कह सकते हैं, triangle AOD will be congruent to triangle BOA, ठीक है। सो नाउ अगर ये कॉन्ग्रुएंट हैं तो इनके जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स होंगे वो इक्वल होंगे, राइट? तो angle AOD will be equals to angle BOA, right? Now looking at the figure we know that these are a linear pair. Angle AOD and BOA constitute a line, right? BD line पे हैं दोनों, पूरा लाइन बनाए थे। So we know that angle AOD plus angle BOA is equals to 180 degree because they form, they, they are on a line, right? They constitute a line. So we can say that two angle BOA, क्योंकि ये equal है, so 180 degree. So we have angle BOA is equals to 90 degree. So therefore the diagonals are perpendicular to each other. ठीक है, hence proved.
ठीक है। नाउ इसमें जो चीज़ समझने वाली है कि हमें ये चीज़ थोड़ी याद रखनी पड़ी कि जो डायगोनल्स हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। ठीक है, अगर ये चीज़ हमें जब तक याद नहीं आ रही थी हमारे लिए मुश्किल हो रहा था। हम हो हम ये कर सकते थे कि इस चीज़ को भी यहाँ पे डिराइव कर लेते कुछ और कंस्ट्रक्शन करके, किसी और ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करके, बट बेटर है कि हमें थ्योरम्स याद हो ताकि हम उनको डायरेक्टली यूज़ कर पाएँ किसी भी नए क्वेश्चन में। ठीक है, now let's look at the second thing. हमें बोला जा रहा है two parallel lines L and M are intersected by transversal P. तो हमें दो पैरेलल लाइंस दी हुई हैं, लेट्स से एल और लेट्स से एम। अब इनको एक ट्रांसवर्सल पी इंटरसेक्ट करती है, लेट्स से ये है P. Show that the quadrilateral formed by the bisectors of interior angles is a rectangle. तो हमें बाइसेक्टर्स ऑफ इंटीरियर एंगल्स के वो मिला के जो क्वाड्रिलेटरल बनता है हमें प्रूव करना है कि वो रेक्टेंगल है। ठीक है, तो पहली बात तो इंटीरियर एंगल्स के बाइसेक्टर क्या हो गए, तो यहाँ पे चार चार इंटीरियर एंगल हैं, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये। तो इसका बाइसेक्टर मतलब जो इसको एंगल को इक्वली डिवाइड कर रहा है दो हिस्सों में, और यहाँ पे जो होगा वो लेट से ये है, और यहाँ पे जो है वो ये है, तो लेट से ऐसे मिल गए और ऐसे ये मिल गए। अब हमें क्या प्रूव करना है कि ये ए बी सी डी हमारा रेक्टेंगल है। तो रेक्टेंगल कैसे प्रूव करते हैं? रेक्टेंगल को हम प्रूव करते हैं रेक्टेंगल की डेफिनेशन से। रेक्टेंगल की डेफिनेशन क्या आती है कि rectangle is a parallelogram with one angle equal to 90 degree. तो अगर हम इसे Parallelogram प्रूव कर दें कि अगर दोनों पेयर ऑफ साइड्स हम पैरेलल प्रूव कर दें, ये इसके पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है, और प्रूव कर दें कि एंगल 90 डिग्री है, तो हमारा काम हो जाएगा, राइट। ठीक है, तो let's look at this figure. ये फिगर बन रही थी हमारी, ये एल है, ये एम है, और ये उनके बाइसेक्टर्स हैं, और इनको हमने कंबाइन कर दिया तो हमारा बन गया ए बी सी डी। ठीक है, नाउ हमें गिवन क्या है कि अगेन ये एंगल बाइसेक्टर्स हैं, सो मतलब you know that कि angle B A C will be equal to angle B A P, right. ये वाला जो एंगल है ये इसके इक्वल होगा, राइट। सिमिलरली ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा, और ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। ठीक है, तो you can write that stuff. ये चारों एंगल्स आपस में इक्वल होंगे। This is what we know. ना हमें क्या प्रूव करना है? We have to prove that A B C D is a rectangle. तो मतलब इसको Parallelogram प्रूव करना है, A B parallel to C D and A D parallel to C B. और हमें क्या, कोई भी एक एंगल, लेट से हम एंगल बी प्रूव करते हैं 90 डिग्री है, तो ए बी सी को हमें 90 डिग्री प्रूव करना है। सो अब कैसे करें? Now let's look at the figure. हमें पैरेलल प्रूव करना है ए बी और सी डी को। तो वी कैन सी दैट हमें अगर ये दो इंटीरियर एंगल्स जो हैं, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, राइट, अगर ए बी और सी डी को देखें तो ये जो पी लाइन है ये यहाँ पे ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स बना रही है, ये वाला एंगल और ये वाला ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स है, और अगर इसको हम इक्वल प्रूव कर दें तो A B parallel to C D हो जाएगा, राइट। नाउ बिकॉज हमें दिया हुआ है line L and line M are parallel, so we know that since line M ये पैरेलल है, ठीक है, so what we know is angle P A C is equals to angle, so ये वाला angle P A C is equals to angle A C R, right? क्यों? Alternate interior angles, right? You can write that. So now अगर ये दोनों इक्वल हैं तो इनके आधे भी इक्वल ही होंगे, राइट? नाउ इसका आधा क्या है? एंगल बी ए सी, और उसका आधा क्या है? एंगल डी सी ए, राइट? तो ये दोनों इक्वल हो गए तो हमारा A B is parallel to C D हो गया, क्योंकि alternate interior angles are equal, ठीक है। सो नाउ ए डी और बी सी को कैसे कर सकते हैं? ए डी और बी सी को अगर हम इन दोनों को इक्वल प्रूव कर दें तो ए डी और बी सी हो जाएंगे। तो सिमिलरली हम सेम टेक्निक यूज़ कर सकते हैं कि हमें line L parallel to M दी हुई है, तो हमारा angle S A C is equals to angle A C Q है, तो इनके आधे भी इक्वल होंगे, तो इनके आधे क्या है? एस ए सी का आधा क्या है? डी ए सी, और ए सी क्यू का आधा क्या है? ए सी बी। तो since these are equal, so we have AD is parallel to BC, ठीक है। तो ये दोनों पैरेलल तो प्रूव हो गया। अब हमें एक और चीज़ प्रूव करनी है, एबीसी को 90 डिग्री प्रूव करना है। तो कैसे कर सकते हैं?
So let's look at this triangle B C A को हम देखते हैं। इस ट्राइंगल में क्या है? Angle B plus angle B C A plus angle B A C is equals to 180 degree, right? Sum of interior angles of a triangle is 180 degree. Now we know that line L L line M are parallel, so angles on the same side of the traversal are 180 degree, right? Supplementary होते हैं ना, तो we have angle PAC plus angle ACQ is equals to 180 degree, right? So अगर इस पूरी इक्वेशन को मैं आधा कर दूं तो half of PAC plus half of ACQ is equals to half of 180 degree, which is 90 degree, right? So half of PAC क्या है? PAC का हाफ क्या है? BAC, और ACQ का हाफ क्या है? एंगल ACB, right? तो ये हमारा हो गया 90 डिग्री, ठीक है। Now BAC plus ACB जो कि यही है, now BCA same as ACB, right? और BAC तो BAC है ही है, तो इन दोनों का सम कितना हो गया? 90 डिग्री। तो इसको हम अगर सब्सटीट्यूट कर देते हैं तो क्या आ जाएगा हमारा? Angle B is equals to 90 degree, so hence prove, ठीक है।